फ्रेंड्स, आज दोपहर मुझे व्हाट्सएप पर एक नंबर से मैसेज आया जो यह क्लेम कर रहा था कि आगामी लोकसभा चुनाव को ध्यान में रखते हुए Congress पार्टी और Rahul Gandhi ने सारे मोबाइल यूजर्स के लिए फ्री में मोबाइल रिचार्ज की एक योजना बनाई है। इसके अंतर्गत सभी मोबाइल यूजर्स को रुपीज टू थर्टी नाइन का, जिसकी वैलिडिटी 28 दिन होगी, फ्री में रिचार्ज किया जाएगा। क्योंकि Congress पार्टी और Rahul Gandhi का यह मानना है कि इस तरह से अगर फ्री में एक महीने का मोबाइल व सारे मोबाइल यूजर्स का रिचार्ज करवाते हैं तो बड़ी तादाद में उन्हें लोगों का समर्थन मिलेगा और आगामी लोकसभा चुनाव में उन्हें भारी संख्या में वोट मिलेगी। लेकिन यह एक मंथ के फ्री रिचार्ज की सुविधा आप तभी उठा पाएंगे जबकि उस मैसेज के साथ दिए गए यूआरएल लिंक पर आप क्लिक करेंगे और क्लिक करके उस एक मंथ के फ्री रिचार्ज को क्लेम करेंगे। अब इससे पहले कि मैं आगे की बात करूं, सबसे पहले मैं दिखा देता हूं कि एग्जैक्टली व्हाट्सएप पे आया वह मैसेज है क्या। तो जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे होंगे, यह मैसेज क्लेम करता है कि Congress Rahul Gandhi के द्वारा सभी भारतीय यूजर्स को रुपीस टू थर्टी नाइन का 28 दिन वाला रिचार्ज फ्री में दे रहे हैं, ताकि 2024 के चुनाव में ज्यादा से ज्यादा लोग Congress को वोट कर सकें और 2024 में Congress सरकार बना सके। मैंने भी इससे अपना 28 दिन का फ्री रिचार्ज किया है। आप भी नीचे दी गई लिंक पर क्लिक करके 28 दिन का फ्री रिचार्ज प्राप्त करें। लास्ट डेट जो है वह है 26 जनवरी 2024 और इसके नीचे दिया गया है वह यूआरएल लिंक। इंटरेस्टिंग बात यह है कि यह मैसेज काफी पहले से सर्कुलेट किया जा रहा था और इस मैसेज के अनुसार जो लास्ट डेट इस फैसिलिटी को अवेल करने का था वह था 15 दिसंबर। लेकिन 15 दिसंबर के बाद भी यह मैसेज बड़े तादाद में सर्कुलेट हो रहा है और अब इसमें अंतिम तिथि जो है वह बढ़ाकर 26 जनवरी कर दी गई है। वेल, अब हो सकता है कि आने वाले समय में आपको भी इस प्रकार के मैसेजेस व्हाट्सएप पे प्राप्त हों। तो मैं आपको पूरी तरह से सावधान कर देना चाहता हूं कि यह पूरा का पूरा एक फ्रॉड मामला है और फ्रॉडेस्टर्स और स्कैमर्स के द्वारा इस तरह के फ्रॉड मैसेजेस को व्हाट्सएप और अन्य सोशल मीडिया पे सर्कुलेट किया जा रहा है। न ही Congress के ऑफिशियल वेबसाइट, न ही Rahul Gandhi के ट्विटर हैंडल और न ही ऑफिशियली Congress के तरफ से कभी भी इस तरह की बात कही गई है। यह पूरा का पूरा स्कैमर्स और फ्रॉडस्टर्स का बिछाया हुआ जाल है, जिससे कि आपको सावधान रहने की आवश्यकता है। जो यूआरएल इस मैसेज के साथ दिया जा रहा है, इसकी पूर्ण संभावना है कि वह यूआरएल लिंक जो है वह एक hoax है, यानी कि छल है। अगर आप उस लिंक पर क्लिक करते हैं और उस लिंक के थ्रू किसी भी वेबसाइट पर अगर आप जाते हैं तो इस बात की संभावना बनेगी कि न सिर्फ आपके मोबाइल के या आपके डिवाइस के डेटा चोरी हो सकते हैं, बल्कि आपके डिवाइस की सुरक्षा जो है वह भी खतरे में पड़ सकती है। इसलिए गांठ बांध ले कि अगर इस तरह का कोई भी मैसेज आपको मिल रहा है तो बिल्कुल भी छलावे में ना आए और उस यूआरएल लिंक पर गलती से भी क्लिक ना करें। खुद भी ऑनलाइन सावधान रहिए, सुरक्षित रहिए और लोगों को भी इस संबंध में बताकर उन्हें भी सावधान करिए। Thanks for watching.